नारायण गुरु जी राधे राधे।
जी मैया, राधे राधे।
कुछ दिनों से आपका सुन रही हूँ। पहले पूजा पाठ करती थी, थोड़ा सा कर लेती थी, अब बहुत ही ज़्यादा मन लग रहा है और बहुत भगवान से प्यार हो रहा। पहले आरती कर ली, पूजा कर लिया, भोग लगा दिया, चल दिए।
अच्छा।
अब घर में सब लोग प्याज भी खाते हैं तो पता नहीं क्यों कान्हा जी के लिए पहले सबसे पहले अलग बनाएंगे, चाहे अलग हलवा बना दें।
ठीक है,
अगर पनीर की भी सब्जी बन रही, सब लोग कहते हैं बिना प्याज की ग्रेवी कैसे बनेगी, लेकिन हम उनके लिए प्याज मखा ए, पनीर और मखाने वगैरह डाल के उनकी अलग सब्जी बनाएंगे, उनका आलू भरा पराठा अलग बना के निकालेंगे। तो इतना ज़्यादा क्यों हमारे साथ हो रहा है? मैं रात में दो दो बजे तक सो नहीं पा रही हूँ। मैं ये चाहती हूँ कि मुझको आराम मिले, क्योंकि मेरा फिर सर दर्द होने लगता है, दिन भर श्रीमन नारायण करती रहती हूँ।
तो अच्छा हो रहा कि
और सब लोग हमको कहते हैं कि पता नहीं इसको क्या हो गया है, और मैं इन सब बातों से सुन के सोचती हूँ इन सब प्रपंचों से मैं दूर हो जाऊँ, कहाँ चली जाऊँ, लेकिन अभी मुझको गृहस्थ जीवन में एक ड्यूटी पूरी करनी है।
अच्छा, तो आपको अच्छा लग रहा है कि बुरा लग रहा है?
हमें बहुत अच्छा लग रहा है।
हाँ, तो फिर क्या दिक्कत है?
लोग कहते हैं पता नहीं क्या हो गया।
अरे लोगों का काम कहना है, हाथी चला बाजार कुत्ते लगे हजार, कहने दो।
श्रीमन नारायण गुरु जी बहुत अच्छा लगा।
जय श्रीमन्नारायण,
बस मेरे सर आपसे मिलने की बहुत बड़ी तमन्ना थी। मैंने इनसे कहा, मेरे जो मिस्टर हैं ये पहले नहीं सुनते थे, लेकिन इन्होंने कहा कि हम तुमको हुआ खिलाएंगे, और आज ये हमको हुआ खिलाए हैं। श्रीमन नारायण
श्रीमन नारायण MAHARAJ.
जय श्रीमन्नारायण।
यही हमको लेके आए हैं और इन्होंने आपके दर्शन मुझको कराए, इनकी भाग से मुझे।
खुश रहिए, खुश रहिए। चलो इनको तो भैया को
ये मेरा नाती, बस एक सेकंड बोलो जल्दी जल्दी।
राधे राधे गुरुजी।
राधे राधे बेटा, राधे राधे।
मेरा प्रश्न था कि जो कृष्ण जी थे उनके अंदर इतनी तेज क्या ताकत थी कि उनने गोवर्धन पर्वत उठा लिया?
हम्म, वो मक्खन खाते थे ना, क्या खाते थे वो?
अच्छा,
हाँ, वो मक्खन खाते थे। जो मक्खन खाएगा उसमें इतनी ताकत आएगी, वो भगवान है ना। आप मक्खन खाते हो कि नहीं?
हल्का हल्का खा लेता हूँ कभी पराठे के साथ।
अरे थोड़ा ज्यादा ज्यादा खा लिया करो कभी पराठे के साथ। मक्खन का लौंदा पूरा ना होता, गोला पूरा खा लिया करो, गप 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 खाया करो ज्यादा मक्खन, फिर आपकी भी खूब ताकत आएगी। हम्म,
अच्छा गुरुजी, मैं ये प्रयास करूँगा हर रोज।
हाँ, खूब मक्खन खाया करो। हाँ, जय श्रीमन्नारायण, जय
श्रीमन नारायण।
श्रीमन नारायण गुरु जी।
श्रीमन्नारायण।
राधे राधे गुरु जी।
राधे राधे।
जी गुरु जी, हमारा मन एक जगह टिक नहीं पा रहा है जी। जिस भी मतलब भगवान के बारे में, जिस भी भगवान के बारे में सुनते हैं उनकी तरफ खींचे चले जाते हैं।
क्यों? जिस भी भगवान, मतलब कितने भगवान हैं आपके पास?
मतलब भगवान तो एक ही है, उनके जिस रूप में भी मतलब देखते हैं, जिस रूप में भी, जैसे जी श्री श्याम जी का हो गया जी, ठीक है जी, मा, माता का हो गया जी, ऐसे मतलब जिस भी भग-, मतलब रूप में देखते हैं उसी की तरफ खींचे चले जाते हैं। मतलब एक जगह टिक नहीं पा रहा है जी।
तो, तो क्या बुराई क्या है?
मतलब एक जगह टिके, एक मतलब भक्ति।
अरे एक ही जगह तो टिका है, एक जगह आपकी आपकी पत्नी, शादी हो गई आपकी?
जी नहीं।
नहीं हुई?
जी नहीं।
ओ। तो शादी जब हो जाएगी तब एक बात जो हो गई उनसे समझ लेते हैं।
जी।
शादी के समय पत्नी जैसी दिखती है, क्या शादी के बाद वैसी दिखती है?
जी गुरु जी। जी नहीं।
बोलो, नहीं दिखती।
जी नहीं।
तो पत्नी का शादी में कुछ और रूप होता है, शादी के बाद कुछ और रूप होता है। पति को दोनों रूपों से प्यार करना पड़ता है, है ना?
जी गुरु। जी।
ऐसी भगवान के अनेक रूप हैं, अनेक रूप रूपाय विष्णवे प्रभु विष्णवे, तो आपको हर रूप से प्यार करना चाहिए भगवान के।
जी जी।
हम्म भाई पत्नी हमेशा थोड़ी वो लहंगा पहने रहेगी जो मंच में रहती है, लहंगा वाले और, और उस वाले इतना एक इंच वाले मेकअप में, वो तो बाद में छूट ही जाएगा।
जी। जी।
तो फिर भी जैसी रहेगी प्यार करना पड़ेगा आपको।
बिल्कुल जी।
फिर ऐसी भगवान कभी कृष्ण के रूप में है, कभी राम के रूप में है, कभी नरसिंह रूप, भगवान के भी रूप है ना।
जी।
जैसे आप वृंदावन आए तो आप बढ़िया टिप टॉप बन के आए, घर में तो आप टॉवेल लपेटे घूमते हैं, तो आपका घर का टॉवेल वाला रूप अलग है, बाहर वाला रूप अलग है, है ना।
जी।
आप जब मॉल वॉल जाते हैं तो वहाँ का रूप अलग है। तो आपके अनेक रूप हैं कि नहीं? ऐसे भगवान के राम रूप, कृष्ण रूप, नरसिंह रूप, वामन रूप, अनेक अनेक लीलाओं के अनेक रूप, एक ही है वो। पत्नी आपकी एक ही है पर वो दो रूपों में दिखती है और बाद में फिर तीन रूपों में दिखेगी। ऐसे ही है।
और एक और प्रश्न है गुरुजी, और हम भगवान को किस लिए मानते हैं? मतलब भगवान को मानते हैं उन, उनसे कुछ पाने के लिए, या मतलब उनके डर से, मतलब के मतलब जा उन, उनके डर से मानते हैं।
नहीं, अरे पाने वाने का नहीं है।
कुछ लोग हैं कि डर से मानते हैं कि भगवान ये कर देंगे, भगवान वो कर देंगे, ये अगर ऐसा नहीं किया था,
कुछ लोग डरते हैं, ये बात सही है, कुछ लोग डर के कारण पूछते हैं, कुछ डर, लेकिन भगवान से सहज प्रेम होना चाहिए।
पूछते हैं जी। जी।
जैसे आप प्रश्न पूछ रहे हैं और हम आपके प्रश्नों का उत्तर दे रहे हैं, तो बताओ हम आपके प्रश्नों का उत्तर क्यों दे रहे हैं?
जी। जी।
कोई हमें आपसे डर लग रहा है?
जी नहीं।
फिर हमारा और आपका प्रेम है। हम यहाँ बैठे हैं, आप जितने लोग यहाँ बैठे हैं, हमारे लिए आप सब लोग नए हैं, है ना, नए हैं।
जी।
और आप सब लोग यहाँ बैठे हैं, हम आपकी सेवा कर रहे हैं, हम आपसे कुछ मांग तो रहे नहीं, ना आप हमसे कुछ मांग रहे हैं, लेकिन ना आप हमसे कुछ मांग रहे हैं, ना हम आपसे मांग रहे हैं, लेकिन प्रेम के कारण आप और हम यहाँ बैठे हैं। हमारे आपके बीच में क्या है? एक प्रेम है, एक लगाव है कि भाई भगवान माध्यम है उस प्रेम का, हम सब बैठे हैं।
प्रेम, प्रेम।
ऐसे ही भगवान के मंदिर जाओ ना तो कुछ मांगने नहीं, सहज प्रेम में जाया करो। प्रभु हम मांगने नहीं, आपका दर्शन करने आए हैं, आपके यूं ही मिलने आए हैं, सहज में आए हैं, कोई दर्शन की कोई आ, मांगने की कोई बात नहीं, बस देखने आए, बस आप इतने सुंदर हैं, आपको सब देखना चाहते हैं तो हम भी आ गए। मांगे क्या, भगवान सब जानते हैं कि आपको क्या चाहिए, मांगा वागा ना करो।
जी। जी।